चेट्रफल और आयतन इस चेप्टर के हम लोगोंने अपने पिछले वीडियो में 30 प्रिशन तक सॉल्व कर लिये थे और आज हमें इसी के आगे 31 नमर से श्टार्ट करना है तो चलिए हम लोग श्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला प्रिशन यान 31 नमर का प्रिशन हमारा आज का पहला प्रिशन है तो प्रिशन देख लिए प्रिशन बहुत ही आसान है इसको हम लोग जल्दी से सॉल्व करेंगे एक ब्रिशन का छेत्फल जिसका मान दिया गया है 616 बर्ग मीटर इसका मान दिया गया है इसका ब्यास क्या होगा यानि कि ब्यास हमें निकालना है तो सबसे पहले हम लोग तरिज्या निकाल लेंगे तरिज्या का डबल कर देंगे तो हमारा ब्यास आ जाएगा बrit के 6 तरफल का formula च्पार्मुला होता है formula होता है पाई R² और 6 तफल की value आपको दिया गया है 611 मीटर स्कार यानि बर्क मीटर इसका हम लोग मान रखते हैं पाई को मान होता है 2 पटे 7 यहां पर हैगा R² और यह रहेगा 616 इसको हम लोग 11 से cancel out करते हैं 11 दूनी 22 और इसको cancel करेंगे तो 11 55 6 बचेगा 11 6 6 6 2 से cancel out करेंगे तो 2 दूनी 4 और 28 यनि 28 रहेगा आर स्कॉर बराबर क्या हो जाएगा यहां पर 28 रहेगा यह हमारा 28 है और यह मैंसे प्लाइब भाई इस 7 का तिरे गुणा इधर हो जाएगा तो आर-ई-सकब बर्गमल निकालने से पहले इसको हम लोग बर्ग की रूप में करणवर्ट कर लेते हैं 27 को लिकते हैं 28 को लिखते हैं क्या लिखें चार सते 28 सब्सक्राइब साथ चोग 28 होता होता ही है अब इसको हम लोग बर्गम prag ले सकते हैं, तो आरिस वार का बर्मूल हो जाएगा, चार का बर्मूल होता है कितना दो, और साथ गोने साथ, यानि उननचास उननचास का बर्मूल कितना होता है, साथ, आर की वैलू कितनी आ जाएगी, चवदा, तो चवदा मीटर हमारी आर की वैलू आगा जाएगी, अब जल्दबाजी में आपको option नमर B पे टिक नहीं लगा देना है 14 मीटर क्योंकि ये त्रिज्या नहीं पुछ रहा है ये व्यास पुछ रहा है तो व्यास क्या होता है त्रिज्या का डवल यानि ये 2R होता है तो 2R की वैलू 14 दुमी 28 मीटर रहेगा तो जल्दबाजी में 14 पे कहीं न कहीं जल्दबाजी में जल्दी कर देते हैं आगे बढ़ते हैं 32 नमर के प्रिश्ण पर ये 37 नमर का है अब ये 32 नमर का प्रिश्ण हमारा आचुका है प्रिश्ण सारे आसान है बसरते आप ध्यान रखिएगा कोई चीज में घुवां फिरा कर तो नहीं दी गई है प्रिष्ण में लिखा गया है एक बृति की पर्धी बाई सेंटिमीटर है तो जो बृति की पर्धी का फार्मला होता है वो फार्मला होता है टू पाई आर यह हमारी पर्धी का फार्मला है और पर्धी दिया गया है बाई सेंटिमीटर ठीक है यह टू पाई आर की वैलू रख दीजिए, πाई की वैलू होती है, 22 बटे 7, आर्क की वैलू हमें निकालना ही है, इधर हो जाएगा 22, ये 22 से 22 कैंसल आउप हो जाएगा, आर्क की वैलू कितनी हो जाएगी, 7 का तिरे गुणा इधर होगा, 2 का तिरे गुणा इसके नीची आएगा, यानि कि 7 बटे 2 cm हमा ठीक है, कोई नया फार्मूला तो बनाना नहीं है, अब इसमें वैलू पुट कर दीजिए, पाई कमान कितना होता है, 22 बटे 7 होता है, आर्क की वैलू है, 7 बटे 2, तो 7 बटे 2 का स्क्वार है, यानि 7 बटे 2 हमारा दो बाल लिखना पड़ेगा, या भी नीचे वाला 2 हमार करेंगे, तो 77 रहेगा, और नीचे 2 का 2 में मैस्टिप्लाई करेंगे, तो आपका 4 आएगा, यानि 77 बटे 4 करना है, आपको 4 का भाग 77 में देना है, तो 4 एकम 4, 3 बचेगा हो जाएगा 27, 4, 9, 36, तो एक बचेगा हो जाएगा 10, 4 दुनिया 8, 2 बचेगा 4, 5, 20, यानि 19 दसमल को तुरम देशते हुए ही हमें आज़र कर देना है, आगे बढ़ते हैं, अपने 33 नमर के कुश्चन पर 31 हमारा हो चुका है, 33 नमर का प्रिश्ण भी आसानी प्रिश्ण है, इसको जल्दी से सॉल्व करते हैं, 22 सेंटिमेटर पर्धी वाले बिर्ताकार छेत्र का छेत्फल क पर्धी कितनी है, पर्धी हमारी 22 सेंटिमेटर दी गई है, यह आपके 29 मार्च को आ चुका है एक्जाम में, तो पर्धी का आपको वैलू पता है, पर्धी का फार्मूला क्या होता है, 2 पाई र होता है, और पर्धी का मान कितना भी आ गया है, इसमें 22 सेंटिमेटर दिया और लोग निकल लेंगे तुशेब्स फल का फार्मोल रखे देंगे दो कितना होता है रिज्य हमारी र है बराबर के हां कितना है बाइस है यह बाइस से बायस केंसल आउप हो जाएगी र की वैलू कितने रहेगी 7 का 3 गुणा करेंगे तो उपर जाएगा और 2 का 3 गुणा करेंगे तो ये कहां आएगा ये नीचे आएगा यानि कि 7 बटे 2 सेंटिमेटर आपके बृत की परधीर आएगी ठीक है आपके बृत की तिर्जा हो जाएगी 7 बटे 2 अब बृत का छेत्र का छेत्फल निकालना है तो छेत्फल का फर्मुला क्या होता है पाई आर स्कॉर ये आपके छेत्फल का फर्मुला होता है इसमें वैलू पूट कर दीजिए पाई कमान कितना है 22 बटे 7 है आर स्कॉर यानि आर कबर करना है तो आर कमान कितना है? 7 बटे 2 चलिए इस कमान हम लोग रख देते हैं तुरंत हमारा आंसर आजाएगा ये 7 से 7 कैंसल आउट हो जाएगा ये 2 से से कैंसल आउट करेंगे तो 11 बार कटेगा 11 का 7 में मल्टिप्लाइ करेंगे तो 17 आएगा और नीचे कितना है? नीचे 2 है 2 का भाग आप 17 में करना है चलिए कर दीजिए तो 2 तियाए 6 बचेगा कितना 17, 2 अठे 16 और 2 पंचे 10 तो 38.5 cm2 आपका अंसर आएगा और से नमर D बिलकुल सही है कुछ भी नहीं करना है आपको परधी कमान दिया है और छेतफल निकालना है तो पहले आर की वैलू आप पता कर लीजिए उसके वाद हम लोग छेतफल कमान निकाल सकते हैं आगे बढ़ते हैं हमारे 34 नमर का प्रिश्ण बहुत ही अच्छा प्रिश्ण है इसमें लिखा गया है एक पहिये का ब्यास 84 सेंटिमीटर है ब्यास अगर 84 है तो तरिज्ण कितनी हो जाएगी तरिज्ण इसी याधी हो जाएगी तो आधे कितनी होगी कितना होगा 42 सेंटिमीटर हमारे तरिज्ण हो जाएगी और 722 मीटर की दूरीताएं करने में इसे कितने चक्कल लगाने पड़ेंगे यही हमें निकालना है तो पहिय के लिए याद रखेगा पहिया जो होता है वो बृत कार का होता है ऐसी कंडिसन में जो बृत की परधी होती है 2πr यही हमारे पहिय की भी परधी होगी तो पहिया जो होता है अपनी पर्धी के बरावर एक चकल लगाता है पर्धी के वैलू कितनी होती है 2 पाई आर नहीं 2 पाई आर में पहिया जो है एक चकल लगाएगा ऐसे ऐसे हमें कितने चकल लगाने है मान लेते हम ऐसे ऐसे X चकल लगाना है तो ऐसे हमने X चक्कल लगाया तो कुल कुतनी दूरी ताइं किया कुल हमने दूरी किया आपके प्रिष्ण में लिखा है 792 तो 792 मीटर आपने कुल दूरी ताइं किया एक चक्कर में कितनी दूरी ताइं कर रहे हैं 2 पाई यानि पर्थी के बराबर ऐसे हमने कितने चक्कल लगाएं तो हमने माल ले X चक्क्र ऐसे लगाएं तो टोटल कितनी दूरी तैं करेंगे वो आपके प्रिष्ण में दिया गया है 792 मीटर अब आप ध्यान रखीएगा यह जो ब्यास दिया गया है यानि कि तृज्ज्य हमने 222 मीटर में है वह साथ सो बानने बेकिस में है मीटर में है तो इसको भी हमें 102 मीटर बनाना पड़ेगा क्योंकि हमारे सारे माल गग एक ही वैलु वेलू में होनी चाहिए, तो चली पहले मान रखते हैं, दो, पाई कमान कितना होता है, 22 पटे, 7, आर, आर हमने कितना निकाला है, 42 cm, यहाँ पर 42 cm लिख दीजिए, यह x, x हमने माना है, जितने चक्कर लगाता है, इसी कमान तो हमें निकालना है, यहाँ पर कितना है, 702, यह क से कैंसल होगा, 6 6 से कैंसल करते हैं, 6 कम 6, 6 तरिक 18, एक बचले का, 6 2 2 ली, 12, 132 रहेगा, ठीक है, 11 से से कैंसल करते हैं, 11 12, 22 ठीक है, बचा क्या, यह 6 कैंसल आउट हो चुका है, और यहाँ दो बचल, यहाँ två बचल, यहाँ दो बचल, 2 का 2 में गुरा करेंगे, 4 आएगा चार को इस बारा से cancel आप करेंगे तो कितनी बार कटेगा तीन बार कटेगा और यह दो 0 पीछे है ही और यहां क्या बचा है सिर्फ आपका X बचा है तो X बरावर 300 आपका अंसर आजाएगा 300 आपसन नमबर भी हमारा बिलकुल सही रहेगा यानि कि 792 मीटर की दूरी ताय करने में हमें टोटल 300 चकर लगाने पड़ेंगे 37 नमबर का प्रिष्ण हमारे सामने आ चुका है और यह मौखिक प्रिष्ण है relevant PC के एकजाम में या group D के एकजाम में बहुत सारे प्रिष्ण कम से कम 3-4 प्रिष्ण आपको ऐसे मिलेंगे जो मौखिक ही लगाना है अगर इसमें थोड़ा सा common sense यूज कर लेंगे तो यह प्रिष्ण आपका मौखिक ही प्रिष्ण है कैसे प्रिष्ण को एक बार पढ़ते हैं एक ब्रिष्ण की सबसे बड़ी जीवा की माब 10 cm है और सबसे छोटी जीवा की माब 4 cm है तो ब्रिष्ण के तिर्ज्या क्या होगी तो पहले हम लोग यहाँ पर एक ब्रिष्ण बना लेते हैं माल लेते हैं ये बृत है, सबसे बड़ी जीवा, तो सबसे बड़ी जो जीवा होती है, वही हमारा बृत का ब्यास होता है, इस चीज को धान में रखिएगा, यहां फे लिखा है, सबसे बड़ी जीवा, सबसे बड़ी जो जीवा होती है, वही बृत का ब्यास कहलाता है, तो स ब्रित के सिर्जा निकालना था विर्त के सिर्जा ओप्षन नमबर भी हमारा बिलकुल सही रहेगा तो इसमें तो आपको कुछ करना ही नहीं था है और यह जो सबसे छोटी जीवा है इसका कोई विजरूत नहीं है ठीक है सब उपर की लाइन ही पढ़ना था आपको सबसे बड जा सकते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने 36 नमबर के प्रिश्ण पर प्रिश्ण में दिया गया है 28 मीटर ब्यास तो अगर किसी ब्रित में ब्यास हमारा 28 मीटर होगा तो त्रिजा कितने होगी ब्यास किया धी तो कितना मीटर हो जाएगा 14 मीटर हमारा त्रिजा हो अब आगे बढ़ते हैं, एक बृत्टाकार मैदान को समतल करने की लागत क्या होगी, यदि सुल्क 125 रुपय परती बर्ग मीटर है, तो एक बर्ग मीटर में कितना रुपया खर्च घर हो रहा है, 125 रुपया खर्च हो रहा है, तो हम लोग 6 रफ़ निकाल लेंगे, 6 रुपया करते हैं 22 बटे साथ R की वैलू हम निकाल चुके हैं वो इसका बर्ग करना है यानि इसको दो बार लिखना है तो यह हमारे छेतफल का फार्मला होगा यानि कि मीटर स्कॉयर में अब हमें निकालना है कितना रूपया खर्च होगा तो रूपया 125 रूपया खर्च होता था एक मिटर में लेकिन हमारे पास टॉटल कितना है कितना बर्ग मिटर है तो टॉटल म का खर्चा कितना हो गा ये हमारे पास total बर्ग मीटर थे, एक बर्ग मीटर में कितना खर्चा है, 125 तो इस total बर्ग मीटर में कितना खर्चा है, 125 का multiply करना है, तो हमने वही किया, साथ से से cancel हो करते हैं, 7 दिन 14, ये 2 का 2 में multiply करेंगे, तो 44 हो जाएगा, यहाँ पर आपका 14 रहेगा, यहाँ पर आपका 77,000 रुपया हमारा इसमें खर्चा रहेगा, आप इसको multiply कर सकते हैं, आराम से इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो प्रिशन आसान है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सिर्फ आपको एक बार इस वीडियो को देख लेना है, किस प्रकार के प्रिशन आपके railway के एक प्रि तरिज्या वाले एक ब्रिट की पर्धी में ब्रिधी ग्याद कीजिए, यदि तरिज्या में 7 cm की ब्रिधी की जाए, तो आप ऐसे समझेए, कि हमारा पहले कोई ब्रिट है, इसमें क्या करना है, एक ब्रिट बनाना है, जिसके तरिज्या कितनी है, 14 cm है, और एक दूसरा ब् परधी में, परधी में कितनी बरधी होगी, यह हमें निकालना है, अब यहाँ पर एक छोड़ा सा कॉंसेप्ट आपको समझा रहा है, प्रिश्न तो बहुत ही आसान है, पहले इसको हम लोग ऐसे समझते हैं, कि पहले हमारी तरज्या कितनी थी, चौदा थी, ठीक है, जब हमने साथ की बरधी किया, तो तरज्या कितनी हो गई, तरज्या हो गई हमारी 21 cm, ठीक, बरधी कितनी हुई है, 7 cm की हुई है, तो हम पहले 21 cm की परधी निकालें, फिर 14 cm की परधी निकालें, दोनों कंद, यह हमारी बाद वाली परधी निकाल लिजिए, 2 pi r का formula यूज करके, यह परधी का formula 2 pi r यूज करके निकाल लिजिए, फिर इसमें से यह घटा दीजिए, तो उससे कोई फायदा नहीं, इतना लम्ला प्रोसेस करने से, आप क्या करिए, सिर्फ बरधी निकाल लिजिए, बरधी कितनी हुई है, 7 cm की बरधी हुई है, तो बरधी हम से पूछ रहा है, तो बरधी ही हम लोग निकाल लेते हैं, यानि 2 pi r परधी का हम लोग formula रखेंगे, 2 pi r इसमें जितना बरधी हो रही है, सिर्फ उतना मान रखिये, तो बरधी कितनी हुई है, 7 की हो रही है, तो 22 बटे 7 उससे बरधी का मान रखिये से, यानि कि बरधी कितनी हो रही, 7 cm की, ठ आप पुराने concept से कर लीजिए, जो हमारा नया बृत बना है, उसकी तरज्जा कितनी है, उसकी तरज्जा 21 है, यानि कि 2 πाई और यहाँ पर 21, यह आर की मान हमने 22 रखा है, ठीक है, और माइनस पुराना वाला बृत है, उसकी तरज्जा 14 है, तो उसकी परधी कितनी होगी, 2 πा या वार कमान कितना है, 14, तो इसको भी solve कर लेंगे, तो भी आपका answer 44 cm ही आएगा, तो simple तरीका तो यही है, common जो पुराना तरीका है, या simple तरीका यही है, लेकिन इसी प्रिश्ण को हमने एक नए तरीके से किया है, जिसमें सर्फ बृत्धी 7 cm की हो रही है, सर्फ उसी पर लुक पर्धी निकाल सकते हैं, तो 44 cm option नमर भी हमारा बिलकुल सही रहेगा, आगे बढ़ते हैं अपने 30 नमर के प्रिश्ण पर, ये प्रिश्ण बहुत ही बढ़िया है, इसको आराम से हम लोग करेंगे, इसको पूरे detail में आप समझते जाईए, 22 मीटर ब्यास, तो जब अ आकार में एक बगीचा बनाया गया है, तो चलिए चित्र भी हम लोग साथ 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 बनाते रहते हैं, इसका त्रिज्ण कितनी है, त्रिज्ण हम लोगों ने निकाले यहां से यहां तक, कितना है, 11 मीटर, आगे बढ़ते हैं, यहां बढ़ते हैं, यहां बढ़त ये इतना आ रहा है 4 मिटर तो चार मिटर आकार का एक क्या बनाया गया है बृत्ताकार भाग बनाया गया है तो इसके लिए हम लोग पैन को चैंज कर लेते हैं जभी चित्र कुछ बढ़िया बनेगा ठीक है तो ये बिर्तकार रिंग घांस दोरा ढखे जाने के लिए कहा गया है तो बिर्तकार रिंग का छितफल बर्ग मीटर में ग्याद कीजिए तो कौन सा रिंग बन रहा है इस ऐसे अंदर दो बिर्त बनाने से हमारा एक रिंग बन रहा है रिंग कौन सा बन रहा है ये वाला रिंग बन रहा है ठीक है ये वाला हमारा रिंग बन रहा है और इस रिंग में क्या लगानी है इस रिंग में हमें घास लगानी है और घास का छितफल क्या होगा हमें यही निकालना है तो घास का छितफल निकालने के लिए आप क्या करिए बड़े बिर्त का छितफल यानि कि जिसकी त्रिज्या 11 है उसमें से छोटे बिर्त का छेत्फल जिसकी त्रिज्या 4 है उसको घटा देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा ठीक है तो कुछ नहीं करना है बहुत आसानी से बड़े बिर्त के छेत्फल में से छोटे बिर्त का छेत्फल आपको घटाना है आप की त्रिज्जा को हम लोग इस moral मान लेते हैं तो बड़े बित का छित फल πाई r square माइनस छोटे बित का छित फल पाई r square तो πाई common ले लेते हैं यहाँ पर क्या होगा r square minus की r square और r square की value रखते हैं capital r की value है ज्यारा तो ज्यारा का बर्ख minus की small r की value है poor, 4 का बर्ख यही होगा न यहाँ पर bracket को बंद करते हैं यह 4 है यहाँ पर कौन सा formula यूज होगा यहाँ पर आपका formula होगा ग्यारा का ले मैनेस की 4 का बर्ख formula यूज होगा a square minus के b square formula होता है a plus b और into a minus b यह formula होता है इसी फर्मूल को हमें यहां पर यूज करना है पाइक कमान भी रख देते हैं पाइक मान होता है 22 बटे 7 बराबर एक बार यानि कि प्लस बी एक बार इनहें जोड़ना है तो 11 और 4 जोड़नेंगे कितना आ जाएगा 11 चार पंदरा एक बार घटाना है 11 में से हम लोग चार घटाएंगे तो कितना बचेगा 7 बचेगा तो 15 गुणे 7 रहेगा यह 7 से 7 के अंसलाग हो जाएगा आपका 15 का गुणा 22 में करना है त 15 दुनी 30 और 15 दुनी 303 33 यानि 330 किस में है ये मीटर में 330 मीटर इसक्वाई यानि बर्ग मीटर आपका आंसर रहेगा 330 आफसर नंबर C हमारा बिलकुल सही रहेगा तो कुछ नहीं करना था बड़े बिर्द के छितफल में से छोटे बिर्द का छितफल खटाना था हमारा तो आजे बढ़ते हैं 39 नंबर पर ये प्रिष्ण आपका मौफिक प्रिष्ण है लेकिन समझने के लिए सबसे पहले आपको एक चित्र बनाना पड़ेगा चित्र में लिखा गया प्रिष्ण में लिखा गया है यदि एक समांतर चत्रभुज A B C D का छितफल 25 बर्ग सेंट तो त्रभुज B C D का छित्फल क्या होगा यहीं हमें निकालना है तो B C D ये त्रभुज है यानि कित कौन से त्रभुज का इस वाले त्रभुज का छित्फल क्या होगा ये हमें निकालना है B C D वाले इसका छित्फल निकालना है तो आपको साफ साफ दिख रहा है ये पू चीज का अधा कितना होता है 12.5 तो 12.5 बर सेंटिमीडर हमारा जो है आंसर सही रहेगा तो इसमें क्या करना से सब चित्र बना के ही आपका आंसर आ रहा है लेकिन यहां पर देखिए 12.5 दो जहां लिखा गया है जल्दबाजी में बहुत सारे लोग आपसर नमबर C पर टिकल लगाएंगे और क्योंकि सोचेंगे कि हमारा 12.5 तो आंसर आ गया 12.5 आपसन C मिलेगा तो इन टिक लगाए बढ़ जाएंगे उन्हें आपसर नमबर D देखेगा नहीं अब इन दोनों में अंतर क्या है अंतर यह है कि 12.5 यह सेंटिमीटर है आपका जब्दी छेतफल आता ह है तो बर्ग सेंटिमीटर में होता है तो आफसनन कर लगाएंगें कि जल्दवाजी में 12.5 यह दिखता है नहीं है एकजाम में ऐसा बहुत बार होता है जो पिश्न आपको आता रहता है बहुत ही आसान होता है जल्दवाजी में हम उसी में गलती करते हैं तो आसन नमर डी पर टिक लगाएगा आपका 12.5 बर्ग सेंटीमीटर सही रहेगा अब बढ़ते हैं चालिस नमर के प्रिश्ण पर चालिस नमर के प्रिश्ण बहुत ही आसान साथ प्रिश्ण है एक समांतर बहुज का छित्फल 92 बर्ग मीटर है अब समांतर बहुज से यहां मतलब है समांतर चतरगुज ठीक है क्योंकि चतरगुज भी एक बहुज ही होता है तो यह इसका हम लोग चत्र बना लेते हैं ये समांतर चत्रभुज हो गया, इसका छित्फल दिया गया है, कितना बान नबे बरे मीटर दिया गया है, इसकी उचाई 23 मीटर है, तो ये इसकी उचाई होती है, ठीक है, उचाई को हम लोग H कहते हैं, और H की value दी गई है 23 मीटर, हाँ, तो अरी मीटर में है, H की value कितनी है, 23 मीटर, अब हम लोग जानते हैं समांतर चत्रभुज का जो छित्फल होता है, ये अगर हम लोग आधार को A माल लें, पर उचाई को H मानें, तो जो समांतर चत्रभुज होता है, उसका छित्फल A गुणे H ही होता है, यानि आधार गुणे उचाई, यही हमारा समांतर चत् निकालना है। उचाई कितना दिया गया है। उचाई आपको तैस दिया गया है। तो एक ही वेलु कितुनी होगी। तैस का इस बार्ण में भाग करेंगे। तो टोटल आपका चार बार जाएगा। जो ऑ बराबर 4 मिटर नियान हमारे आधार कितना लंबा होगा आपका 4 मिटर लंबा होगा ओफिन नमबर B यहाँ पर बिलकुल सही रहेगा तो कुछ नहीं करना था सीधा सीधा फार्मला यूज करना था समांतर चतुर का छेत्फल बराबर आधार उने उचाई जिसमें आपको छेत अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो इससे अपने दोस्तों में शेर भी करते हैं